Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss the next topic in our chapter Thermal Properties of Matter. और आज जो हम लोग यहाँ पर टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं mode of transfer of heat के अंदर में हम लोग स्टार्ट करेंगे Convection इस टॉपिक से। कहां से स्टार्ट करेंगे? Convection. तो अब आपको समझ में आ गया है, Convection और radiation दो ही टॉपिक अपने इस चैप्टर में बचे हुए हैं। उसके बाद में हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे। तो radiation के अंदर में बहुत सारी चीजें आएंगी। Convection हार्डली पांच सात मिनट का टॉपिक है। Convection क्या है? इट, uh, ये वो हीट ट्रांसफर का वो मोड है जिसमें हीट का transfer actual motion of matter की वजह से होता है। एक्चुअल में, अ, जो भी सब्सटेंस है, जो भी मैटर है, उसके मॉलिक्यूल जो है वो एक्चुअली यहां पर क्या होते हैं, मोशन में आते हैं और इसके कारण यहां पर हीट का ट्रांसफर होता है। तो इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं Convection कहते हैं। यस और no? So it is the process, it is the process of heat flow, it is the process of heat flow in which, in which actual transfer of, actual transfer or motion of molecules occur, molecules occur। ठीक है, ये हमारा Convection का डेफिनेशन है। एक्चुअली Convection में यदि हम लोग बात करें तो हमारे पास में ऐसा कोई लॉ तो नहीं है प्रॉपरली, लेकिन फिर भी हम लोग Convection में जो हीट करंट है इसके लिए हम लोग, जैसे हम लोगों ने कंडक्शन में पढ़ा था हीट करंट को कैपिटल एच, वैसे ही यहां पर भी लिख सकते हैं H A delta T. H is the convective constant. H क्या है? कन्वेक्टिव कांस्टेंट है। A area of surface area है, delta T is the temperature difference. So हम लोग चाहें तो लिख सकते हैं, लेकिन ये किसी भी काम का नहीं है, आपको कन्वेक्टिव कांस्टेंट हो जाएगा ये। ठीक है, ए क्या है आपका? एरिया हो जाएगा, एरिया ऑफ सरफेस, ठीक है, जो सरफेस एरिया है, और डेल्टा टी क्या हो जाएगा आपके पास में? Temperature difference. अब ये वाला पॉइंट पढ़ा नहीं पढ़ा उससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि एग्जामिनर आपसे नहीं पूछने वाला है। बस थोड़ा सा general knowledge point of view से हम लोगों ने इसको डिस्कस कर लिया है। हाँ, लेकिन Convection के ऊपर में बेस्ड फिनोमिना पर थियोरेटिकल क्वेश्चन बनाया जा सकता है और उस पर एग्जामिनर अच्छा खासा क्वेश्चन, सिंपल से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अब इसमें जो Convection के ऊपर में बेस्ड फिनोमिना है उनमें हम लोग सबसे पहले बात करते हैं यहां पर Monsoon की। किसकी बात करते हैं बेटा? Monsoon की बात करते हैं। Monsoon क्या होता है? जो इंडिया में जो बारिश होती है ना, उस बारिश को हम लोग Monsoon कहते हैं। ठीक है, उस बारिश को हम लोग क्या कहते हैं? Monsoon कहते हैं। अब देखो, जब गर्मियों का सीजन आता है उसके बाद में बारिश का सीजन आने लगता है, तो स्टार्टिंग में जब गर्मियों का सीजन हो रहा होता है तो हम जानते हैं, देखो ये है हमारा प्यारा भारत, लगभग ऐसा कुछ तो भी ये कुछ ज्यादा बड़ा हो गया क्या? अब देखो ये थोड़ा सा समझ जाइए कि लगभग हमारा प्यारा भारत, और यहां पर आपका क्या है, इधर बंगाल की खाड़ी को क्या बोलते हैं, बे ऑफ बंगाल बोलते हैं ना, Bay of Bengal, okay. Arabian Sea, अरब सागर, और नीचे यहां पर श्रीलंका है, और नीचे यहां पर आपका क्या है, इंडियन ओशियन, हिंद महासागर है बेटा यहाँ पे नीचे, यहाँ पे, ठीक है। ज्योग्राफी की क्लास चालू हो गई, ओके चलो। सो यहाँ पर ये राजस्थान थोड़ा सा अभी चौड़ा हो गया, टेढ़ा हो गया, बीच में ज्यादा गैप बन गया, ठीक है, समझ सकते हैं। यहाँ पर गुजरात है, यहाँ राजस्थान है, आरजे, ये गुजरात, ये राजस्थान, ये जे एंड के, फिर यहाँ पर कहीं है पंज, हरियाणा है, पंजाब है, उल्टा लिख दिया शायद मैंने, हरियाणा नीचे आएगा, पंजाब ऊपर आएगा, ओके। इधर में कहीं उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश, बहुत सारे स्टेट्स हैं बीच में, Madhya Pradesh, M H, Karnataka, K A, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, T N, ऊपर में क्या था इसके, आंध्र प्रदेश, यहाँ पर तेलंगाना, यहाँ ओडिशा, ये बहुत सारे स्टेशन बहुत हैं यार, इतने बहुत हैं। अब हम मेन बात क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर हमें जो मेन बातें करनी थी, ज्योग्राफी क्लास से बाहर निकल के आइए, नक्शा मेरा गंदा सा बना है मैं जानता हूं, कोई बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर अभी फिर कई लोग बोलेंगे सर ये पट्टी कुछ ज्यादा चौड़ी नहीं होगी, वो तो बहुत पतली सी है, चिकन नेक कहते हैं इसको, कोई बात नहीं, समझदार हैं। नाउ हम लोग क्या कह रहे हैं कि देखो ये जो अपना प्यारा भारत है वो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है, ठीक है। और यहां पर आपके पास में ये जो नेपाल वाला जो रीजन है, यहां पर आपके पास में ये पूरा वो बर्फीला रीजन जहां पर आपका great Himalaya, Himalayan ranges, yes और नो। तो और बीच में भी वैसे देखा जाए तो यहां पर भी बहुत सारे आपके पर्वत जो है पहाड़ियां वगैरह वाला रीजन है, महाराष्ट्र में भी बहुत सारा है। ये पूरा ये आपका पथरीला इलाका, पहाड़ियों वाला इलाका है, ठीक है। अब होता क्या है कि जब गर्मियों का समय होता है तो हमारा जो अर्थ है, अर्थ पे सब तरफ में इक्वली ही डिस्ट्रीब्यूट होता है क्या? नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि अर्थ की शेप कैसी है, अंडाकार है, है ना, कैसी है? अंडाकार है, स्फेरिकल नहीं है, it is not a perfect sphere. ये कैसे ऊपर से ऐसे चपटा है और बीच में से ऐसे बाहर की तरफ निकला हुआ, ऐसा इसका शेप है। तो इक्वली हीट डिस्ट्रीब्यूट नहीं होती है। लेकिन हम लोग सिर्फ और सिर्फ यहां पर अपने इंडिया के लिए बात कर रहे हैं, तो इंडिया के लिए जब मैं बात कर रहा हूं तो क्या हो रहा है कि भैया देखो गर्मियों के दिनों में ये एरिया हो जाता है बहुत भयंकर वाला गर्म। तो जब ये एरिया गर्म होता है और यहां पर आजू बाजू में क्या है, पानी वाला सरफेस है, वाटर वाला सरफेस है, तो जो वाटर है वो आपका कंपैरेटिवली स्लो गर्म होता है कंपेयर टू दिस लैंड रीजन। तो यहां पर जब ये जल्दी गर्म होता है तो जल्दी गर्म होने के कारण इसके पास में सरफेस के कांटेक्ट में जो एयर है वो गर्म होके ऊपर की तरफ उठती है, और गर्म होके जब वो ऊपर की तरफ उठती है तो यहां पर क्या होता है, यहां से वो ठंडी हवाएं, यहां से वो ठंडी हवाएं इधर की तरफ चलने लगती है। लेकिन ये जो हवाएं इधर से आ रही हैं या इधर से आ रही हैं, जो भी आ रही हैं, उसको हम लोग Monsoon आगे चल के डिस्कस करेंगे। तो ये जो हवाएं यहां से आ रही हैं, they are loaded with what, loaded with what, moisture. ये किससे लोडेड है? मॉइस्चर से है, लोडेड है मतलब इसमें वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं। जब ये हवाएं ऐसे चलती हैं तो बेटा यहां पर जो पहाड़ियों की जो रेंज है उससे वो हवाएं टकराती हैं, बराबर है। क्यों ये चलने लगी? क्यों? क्योंकि जब यहां से एयर ऊपर उठी, जब यहां से एयर ऊपर उठी गर्म होके, के, गर्म होकर के, तो नीचे क्या हो गया, एक वैक्यूम जैसा स्पेस क्रिएट हो गया, मतलब वहां पर प्रेशर डिक्रीज हो गया। और प्रेशर डिक्रीज हो जाता है तो क्या होता है, ऑल ऑफ अ सडन यहां पर हाई प्रेशर वाले प्लेस से लो प्रेशर वाले प्लेस की तरफ में विंड फ्लो करने लगती है ताकि प्रेशर को इक्वलाइज किया जा सके। लेकिन जब ऐसा हो रहा होता है तो ये जो एयर आती है वो आती है सी साइड से। किधर से आती है? सी साइड से आती है। और जब ये सी साइड से ऐसी एयर आती है तो उसमें पहले से मॉइस्चर है, तो एयर वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, ये जाके इससे टकराते हैं, टकरा के कंडेंस होते हैं और पूरे भारत में क्या होती है, बारिश होती है। इसे हम लोग Monsoon कहते हैं। ठीक है, Monsoon की प्रोसेस समझ में आई। अगला जो पॉइंट होता है, अगला पॉइंट है आपके पास में Trade Winds. ठीक है, अब यदि मैं, कई लोग सोच रहे होंगे सर एनिमेशन बनवाते थे बहुत अच्छा लगता था हमें समझने में, I know that, but उसमें ज्यादा टाइम लगता था क्योंकि मैं फिर एनिमेशन वीडियो बनता तो मैं उसी के हिसाब से उसमें करवा रहा होता। हालांकि देखो ये तो बस क्या है, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जो आपके पढ़ाई को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए दिए गए, अदरवाइज इसमें से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना जो है वो ना के बराबर है। अब ऐसे ही जब Trade Winds की बात करते हैं तो इन्हें व्यापारिक पवनें कहते हैं। बेसिकली क्या है, ये आप अपनी अर्थ को कंसीडर कीजिए। अर्थ में क्या हो रहा है कि भैया यहां पर थोड़ी सी चपटी है, यहां पर थोड़ी सी चपटी है, ये आपका नॉर्थ पोल है, ये आपका साउथ पोल है, और बीच में यहां पर क्या है, आपका इक्वेटर है। ठीक है, सो ये जो इक्वेटर वाला रीजन है, तो मान के चलो कहीं भी सन होगा तो जो सनलाइट आ रही होगी, आ, सो हम लोग कहेंगे जो इक्वेटर रीजन है, जो भी आपका भूमध्य रेखा के पास वाला जो क्षेत्र है, receives more energy, receives more energy या मोर हीट एनर्जी। क्या ये बात तो सही है ना, यस और नो? तो आपने बोला सही बात है। अब इस इक्वेटर वाले रीजन की दूसरी खास बात क्या है कि यहां पर वाटर बॉडी कम है, जबकि यहां पर Land Body ज्यादा है। Land Body ज्यादा है मतलब जमीन ज्यादा है, पानी कम है। तो लैंड ज्यादा है तो यहां पर क्या होने लगता है कि ये जो लैंड वाला रीजन है वो आपका वाटर की तुलना में जल्दी गर्म होता है, तो ये वाला हिस्सा जल्दी गर्म होने लगता है। जब ये जल्दी गर्म होने लगता है तो होता क्या है कि ये हिस्सा जल्दी गर्म हो गया, वाटर बॉडी धीरे धीरे गर्म हो रही है। तो जब ऐसी सिचुएशन आती है तो यहाँ पर हम लोग एक काम और करते हैं, वो काम पता है क्या करते हैं, इस अर्थ को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। एक होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, एक हो गया आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और एक हो गया साउदर्न हेमिस्फीयर। क्या हो गया बेटा? साउदर्न हेमिस्फीयर। दक्षिणी गोलार्ध और उत्तरी गोलार्ध की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो अब जब हम लोग नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होते हैं तो हमारे पास में ऐसा होता है कि इक्वेटर गर्म और नॉर्थ पोल ठंडा। ध्यान से देखना, इक्वेटर ये हो गया आपका हॉट और ये हो गया ठंडा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। साउदर्न हेमिस्फीयर में ये कोल्ड और ये हॉट, बिल्कुल वही प्रोसेस। तो जो हॉट रीजन है वहाँ की एयर क्या होगी, ऊपर उठेगी, और जो ठंडा रीजन है वहाँ से एयर हॉट रीजन की तरफ चलने लगेगी। हॉट रीजन किसे, सॉरी कोल्ड रीजन से हॉट रीजन की तरफ एयर आपकी फ्लो होने लगेगी। लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट और है, और वो पॉइंट क्या है कि भैया यहाँ पर आपकी धरती जो है वो भी क्या होती है, रोटेट होती है। कहाँ से कहाँ, वेस्ट टू ईस्ट। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, उत्तरी गोलार्ध में जब आपकी अर्थ भी रोटेट हो रही है तो उसका भी इफेक्ट आएगा। तो उसका इफेक्ट आने के कारण होता यह है कि हमें जो ये विंड है वो ऐसे प्रतीत होता है कि मान के चलो इधर से आ रही है, due to rotation of the earth. तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये जो विंड्स हैं वो ऐसा अपीयर होता है कि नॉर्थ ईस्ट से आ रही हैं, जबकि साउदर्न हेमिस्फीयर में ऐसा प्रतीत होता है कि ये जो विंड्स हैं ये साउथ ईस्ट से आ रही हैं, और इन इस इन विंड्स को कहा जाता है Trade Winds. क्यों Trade Winds क्यों कहा जाता है? क्योंकि पुराने समय में जो व्यापारी लोग थे, जो समुद्री यात्रा करते थे, वो इन विंड्स की सहायता पे, इन विंड्स की हेल्प से वो लोकेशन को ढूंढा करते थे। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो ये Trade Winds, इसके लिए इनको नाम दिया गया है Trade Winds. बाकी इनका बारिश में कोई, हमें कोई उनसे रिलेशन नहीं है। आ, बारिश वाली तो अपनी Monsoon हो गई, ये तो व्यापारियों के लिए है ना। बात समझ में आ रही है? नाउ पॉइंट क्लियर। क्या हुआ, धरती किनारों पे, पोल्स पे चपटी, बीच में bulging out at the centre, और at the centre it is equator. Equator region पे क्या होता है, equator region receives more energy compare to other part of the earth, और सिंस यहाँ पर ज्यादा पार्ट मिल रहा है, और दूसरा यहाँ पर एक पॉइंट और क्या है कि यहाँ पर क्या है, लैंड बॉडी ज्यादा है, मतलब लैंड ज्यादा है तो ये जल्दी गर्म होता है, और यहाँ पे जहाँ पर वाटर बॉडीज हैं वो वो कंपैरेटिवली स्लोली गर्म होती हैं। लेकिन जब ऐसा होता है, उसके साथ में एक पॉइंट और होता है। क्या हमारी धरती दो पार्ट्स में बनी हुई है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और साउदर्न हेमिस्फीयर। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो नॉर्थ पोल है वो ठंडा रीजन है और साउदर्न रीजन में साउथ पोल वो ठंडा रीजन है। ये दो ठंडे ठंडे रीजन है। अब यहां पर क्या होता है कि जैसे ये रीजन गर्म होता है तो यहां से हवाएं ऊपर की तरफ उठती हैं और हव-, गर्म हवा ऊपर उठेगी तो नीचे क्या होगा, ठंडा रीजन, अ, वहां पर वैक्यूम क्रिएट होगा। इस वैक्यूम को भरने के लिए नॉर्थ पोल से हवाएं इस इक्वेटर की साइड में चलने लगती है, लेकिन due to the rotation of the earth from west to east these winds appear to be coming from north east in the northern hemisphere. और सिमिलर वे में साउदर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है कि ये विंड्स आपको ऐसे लगती हैं कि coming from south west, coming from south west, coming from south west, coming from north east. यदि क्वेश्चन पूछा तो इससे ज्यादा और इसमें कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, यस और नो। तो हमारे पास में ये एक पॉइंट हो गया। Convection से रिलेटेड हमारे पास में दो पॉइंट और हैं, एक है Land breeze और एक है land breeze and sea breeze, ठीक है, land breeze and sea breeze, जमीनी पवनें और समुद्री पवनें। बिल्कुल वही वाली किस्सा है। क्या होता है दिन में, क्या होता है और रात में क्या होता है। अब यहां पर दिन और रात की कहानी चलेगी। दिन के समय जब हमारा दिन होता है तो दिन में क्या होता है कि हमारी जो बॉडी है, कौन सी बॉडी, जो जमीन है, देखो जैसे मान के चलो हम लोग ऐसा कुछ बना लेते हैं, ठीक है, ये आपका लैंड वाला रीजन है, लैंड रीजन, और यहां पर हमारे, स्पेलिंग में गलती कर दी मैंने, लैंड रीजन, और यहां पर है हमारे पास में वाटर रीजन, ठीक है, वाटर रीजन, ओके। सो यदि हम लोग बात कर रहे हैं डे टाइम में, हम लोग बात कर रहे हैं डे टाइम में, तो डे टाइम में क्या होगा, ये जो सरफेस है, ये जो लैंड रीजन है, क्विकली हीट होगा। क्या होगा, क्विकली हीट होगा, और ये वाटर रीजन जो है वो स्लोली क्या होगा, हीट होगा, बराबर है। तो यदि स्लोली हीट हो रहा है और ये क्विकली हीट हो रहा है, मतलब इसका टेम्परेचर जो है, टेम्परेचर ऑफ लैंड और टेम्परेचर ऑफ वाटर में यदि मैं कंपेयर करता हूं तो temperature of land will be more compare to temperature of water. यदि इसका टेम्परेचर ज्यादा है, कहानी देखो इतनी देर से मैं वही बता रहा हूं, इसका टेम्परेचर ज्यादा है तो यहां पर जो एयर प्रेजेंट है वो क्या होगी, गर्म होगी, और ये गर्म एयर क्या होगी, ऊपर की तरफ उठेगी। जब ये एयर ऊपर की तरफ उठेगी तो इस समय यहां पर फिर से वही बात कि कम प्रेशर वाला रीजन बन जाएगा, और यहां पर वाटर बॉडी से, वाटर बॉडी से ये ठंडी हवाएं इस साइड में फ्लो होने लगेंगी। लेकिन यदि हम लोग इसी कहानी को रात में देखते हैं, इसी कहानी को कहां पर देखते हैं, ड्यूरिंग नाइट टाइम, ये आपका land region as it is और ये आपका वाटर रीजन, लैंड रीजन और वाटर रीजन, ठीक है। अब क्या होगा, रात के समय में, ड्यूरिंग नाइट, रात्रि के समय होने वाला क्या है, ये वाला जो रीजन है क्विकली जल्दी से क्या होगा, बिकम कोल्डर, और ये वाला क्या होगा, स्लोली कोल्ड होगा, धीरे धीरे क्या होगा, कोल्ड होगा, धीरे धीरे क्या होगा, कोल्ड होगा। ये धीरे धीरे ठंडा होगा, ये जल्दी जल्दी ठंडा होगा। जब ये धीरे धीरे ठंडा होगा और ये जल्दी जल्दी ठंडा होगा तो इसका टेम्परेचर कम हो जाएगा और इसका टेम्परेचर इस समय ज्यादा हो जाएगा। अब ऐसा होने पर क्या होगा कि यहां से जो हवाएं हैं, यहां से गर्म हवाएं इधर जाएंगी और यहां से ठंडी हवाएं इधर आएंगी। तो ये आपका आ, क्या हो गया, land breeze and sea breeze का कॉन्सेप्ट हो गया। बस इतना सा ही Convection में पढ़ना है, इससे ज्यादा और कुछ भी नहीं है। अब हम लोग सीधा सीधा अपने टॉपिक को स्टार्ट कर सकते हैं और अपना टॉपिक है radiation. So let us start with the radiation topic very fast. जल्दी से इसको शुरू कर देते हैं। Radiation क्या है, radiation के अंदर में radiation में क्या पढ़ना है। सो, बेटा देखो, पहला हमारे पास कंडक्शन वाला प्रोसेस था। कंडक्शन में क्या हो रहा था, जो सॉलिड स्टेट मटेरियल थे उनमें हम लोग कंडक्शन की बात कर रहे थे। वहां पर एक किसी भी बॉडी के एक एंड को गर्म करने पर बॉडी के दूसरे एंड तक आपका हीट का फ्लो हो रहा था और उस एंड पर टेम्परेचर राइज करने पर दूसरे एंड पर आपका टेम्परेचर राइज हो रहा था। कंडक्शन की प्रोसेस। क्या उसमें मॉलिक्यूल्स का मोशन हुआ? नहीं, उसमें मॉलिक्यूल्स सिर्फ वाइब्रेट हुए। यहां पर दूसरा वाला जो था Convection, Convection में क्या हो रहा था, Convection में हमारा एक्चुअल में मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं, मोशन में आते हैं। एक्चुअल में मॉलिक्यूल्स हीट को अपने साथ में लेकर के चलते हैं। तीसरा है radiation. बेसिकली radiation की जब हम लोग बात करते हैं तो it is the process of heat transfer with the due to electromagnetic, मतलब यहां पर radiation में जब हम लोग बात करते हैं, radiation में हम लोग सिंपल सी बात करते हैं कि जब आपका हीट का ट्रांसफर, ट्रांसफर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के फॉर्म में होता है तो हम लोग इस ट्रांसफर को कहते हैं radiation. इसको क्या कहते हैं? Radiation. इसको क्या कहते हैं बेटा? Radiation. अब यहां पर यदि radiation है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के फॉर्म में जब मैं बात कर रहा हूं तो इसका मतलब यहां पर मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो हम लोग कह सकते हैं the process, the process in which, the process in which heat transfer, in which heat transfer takes place, heat transfer takes place without any medium, without any medium, medium की, माध्यम की अनुपस्थिति में भी जो ऊष्मा संचरण होता है उसे हम लोग कहते हैं radiation. उसे हम लोग क्या कहते हैं? Radiation. अब इस radiation में हमें यदि बात करनी है तो radiation में क्या-क्या चीजें होती हैं, तो बेटा ये जो radiation जब निकल रहे होते हैं तो हम लोग कहते हैं, यहां पर कुछ पॉइंट्स को आपको ध्यान रखना है। Every body, Every body, every body having temperature, having temperature more than 0 Kelvin, more than 0 Kelvin emits radiation, emits radiation। ये बात पहला, पहला पॉइंट। कोई भी बॉडी, हर बॉडी जिसका टेम्परेचर 0 केल्विन से ऊपर है, 0 केल्विन लिखा है, इस बात को ध्यान रखना, 0 डिग्री सेल्सियस नहीं लिखा है, तो 0 केल्विन से ज्यादा टेम्परेचर तो ऑलमोस्ट सारी बॉडी का ही रहता है। मतलब हर बॉडी में से आपके रेडिएशंस निकल रहे होते हैं और इन रेडिएशंस को हम लोग नाम देते हैं थर्मल रेडिएशंस। ठीक है, इनको क्या नाम देते हैं? थर्मल रेडिएशंस नाम देते हैं। बेसिकली ये जो थर्मल रेडिएशंस हैं वो आपके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। ये क्या हैं? आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। और यदि मैं बोल रहा हूं कि ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है तो इसकी कुछ ना कुछ क्या रहेगी? वेव लेंथ रहेगी। इसका सिंपल सा मतलब ये होता है कि every body having temperature 0 Kelvin, every body having temperature more than 0 Kelvin emits some radiations, emits some radiations of some wavelength. अब ये वेवलेंथ कितनी होंगी, क्या होंगी, इसके बारे में ही हम लोगों को इस चैप्टर में पढ़ना है आगे का हिस्सा। पहला पॉइंट है every body having temperature more than 0 Kelvin emits the radiation. और ये जो radiation है इन्हें थर्मल radiation कहा जाता है। ये जो थर्मल radiation होते हैं बेसिकली क्या है, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। ये क्या है? बेसिकली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। हालांकि इनकी जो रेंज होती है जनरली, जनरली ये जो वेवलेंथ हमारे पास में यदि आता है तो मेनली हमारे पास में ये रहती है आपकी इंफ्रारेड वेव, इंफ्रारेड रेज होती है। आपको ट्वेल्थ क्लास में एक चैप्टर है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, उसमें आपको पूरा स्पेक्ट्रम दिया गया है। तो अभी हम लोग जो बात कर रहे हैं थर्मल radiation, उनकी रेंज किस रेंज में होती है? इंफ्रारेड वेवलेंथ के फॉर्म में होती है। मतलब इनकी वेवलेंथ लगभग लगभग 1 माइक्रोमीटर से 100 माइक्रोमीटर के रेंज में होती है। ठीक है, श्योर, ओके। पहला पॉइंट देखो, बहुत सारा डेटा जो है ना यहां पर थियोरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बनता है, इस बात को ध्यान रखें। ऐसा नहीं है कि बस, अ, सुनते जा रहे हैं सुनते जा रहे हैं, नोट डाउन नहीं कर रहे हैं। मैं पॉइंट्स में बता रहा हूं तो वो पॉइंट्स आपको डायरेक्टली एक न्यूमेरिकल का फॉर्म क्रिएट करेंगे, सीधा straight forward numerical. Thermal radiations are infrared waves. क्या है? इंफ्रारेड वेव्स। इनकी रेंज लगभग, it is approximate range 1 micrometer to 100 micrometer. दूसरा पॉइंट, थर्मल रेडिएशंस जिनकी हम लोग बात कर रहे हैं, इनकी जिनकी हम लोग बात कर रहे हैं, travel in a straight line, travel in a straight line, एक सीधी रेखा में क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं। और क्या पॉइंट है, जब ये ट्रैवल कर रहे हैं तो इनकी जो कुछ स्पीड होगी that will be three into ten to the power eight metre per second, मतलब है स्पीड ऑफ लाइट। यहीं से हम लोगों ने इनको नाम दिया था कि भैया ये भी आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ही हैं। यस और नो। ये जो थर्मल, अ, रेडिएशंस हैं यहां पर they show also show the phenomena of interference, diffraction, polarisation, ये सारे फिनोमिना ध्यान रखना। ये कौन-कौन से फिनोमिना की बात कर रहा हूं मैं, इंटरफेरेंस ये तो सुना हुआ है, डिफ्रैक्शन ट्वेल्थ क्लास फिजिक्स में है, वेव ऑप्टिक्स में, पोलराइजेशन, ये सारे फिनोमिना को ये क्या करती हैं, रिप्रेजेंट करती हैं या शो कर सकती हैं, क्योंकि thermal radiations are the waves. ठीक है, ये बेसिक थियोरेटिकल क्वेश्चंस के लिए इतना डेटा है जिसपे डायरेक्टली थियोरेटिकल क्वेश्चन कोई भी फॉर्म कर सकता है। अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और हम लोग एक टॉपिक डालते हैं और उस टॉपिक का नाम है हमारे पास में कि भाई देखो ये जो थर्मल radiation जब चल रहे होते हैं, कहीं ना कहीं से जा रहे हैं, तो इसमें कुछ फिनोमिनाज आते हैं, उनको हमको समझना है। एक होता है Absorption, एक होता है Reflection और एक होता है Transmission। ठीक है, क्या ये तीन फिनोमिना आप समझ पा रहे हैं? क्या मैंने नाम दिया है? Absorption, Reflection and Transmission. ये तीन फिनोमिनाज के बारे में हम लोगों को यहां पर डिस्कस करना है। देखो पहले मैं आपको एक कुछ चीजें और बताऊं, क्या होगा ना, शुरुआत में ऐसा लगेगा कि हम लोग थोड़ा सा फास्ट चल रहे हैं, ठीक है, और आज के लेक्चर की जो शुरुआत है उसमें मोस्टली थियरी कंटेंट ज्यादा कवर हो रहा है। कैसा कंटेंट ज्यादा कवर हो रहा है? थियरी कंटेंट ज्यादा कवर हो रहा है। लेकिन इस थियरी कंटेंट में आप अपनी एनसीईआरटी उठा के देखना और मैं यहां पर जिन चीजों के बारे में डिस्कस कर रहा हूं उनको भी देखना, तो हम लोग थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़ेंगे। वो एक्स्ट्रा क्यों पढ़ना है, हमें कॉम्पिटिटिव एग्जाम देनी है, तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे और उस एक्स्ट्रा एफर्ट्स को आपको ध्यान में रखना भी है। ऐसा नहीं बस अच्छा सर ने बोले ये एक्स्ट्रा है तो यार एनसीईआरटी के बाहर है हम नहीं पढ़ते छोड़ देते, ऐसा नहीं है। इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिए। हाँ, हो सकता है कई किसी में कई लोगों को क्या थियोरेटिकल पोर्शन आते ही बोरिंग बोरिंग सी फीलिंग, फीलिंग आने लगती है, तो उस बोरिंग बोरियत को थोड़ा सा साइड में रखें और यहां पर पढ़ने पर फोकस लगाएं। ठीक है, सो बेसिकली कहा क्या गया है, कहा यह गया है कि जब हमारे पास में किसी भी सरफेस पर कोई radiation या तो आता है, कोई किसी भी सरफेस पर जो radiation आते हैं वो इन तीन पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। कुछ पार्ट उसका एब्जॉर्ब होता है, कुछ पार्ट उसका रिफ्लेक्ट होता है और कुछ पार्ट आपका उसका क्या होता है, ट्रांसमिट होता है। फिर से मैं बोल रहा हूं, उसको समझिए क्या बोल रहा हूं कि कुछ पार्ट आपका एब्जॉर्ब होता है, कुछ पार्ट रिफ्लेक्ट होता है और कुछ पार्ट ट्रांसमिट हो जाता है। मतलब मान के चलो आपके पास में ये कोई तो भी एक सब्सटेंस है, ठीक है, मेरे पास में ऐसा कोई तो भी सब्सटेंस है। तो यहां पर क्या हुआ, लेट्स से यहां से आपके पास में एक एनर्जी आई क्यू, और ये है बेटा क्यू इंसिडेंट। क्यू इंसिडेंट ये आपकी थर्मल एनर्जी जो यहां पर आके गिरी। जब ये यहां पर आके गिरेगी तो इसके बाद में इसमें तीन पॉसिबिलिटीज हैं। क्या कि इसका कुछ पार्ट क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा, तो क्यू रिफ्लेक्टेड, ठीक है। कुछ पार्ट क्या होगा यहां पर इस सरफेस के अंदर में एब्जॉर्ब हो जाएगा, so that is the amount of energy Q absorbed. And इसके अलावा कुछ पार्ट क्या होगा, ये आपकी कुछ पार्ट यहां पर ट्रांसमिट हो जाएगी। तो जो एनर्जी इस स्लैब के पास में रह गई वो क्यू एब्जॉर्ब है, जो वापस टकरा के चली गई वो क्यू रिफ्लेक्ट है, और जो इस स्लैब से पार होके निकल गई वो आपकी क्यू ट्रांसमिट है। सो जो इंसिडेंट एनर्जी थी मेरे पास में, जो इंसिडेंट एनर्जी थी वो तीन हिस्सों में क्या होती है, डिवाइड होती है। और हम लोग एनर्जी कंजर्वेशन के बारे में तो जानते ही हैं, तो इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि जो क्यू इंसिडेंट होती है वो Q absorption plus Q reflection plus का क्यू ट्रांसमिशन के इक्विवेलेंट होती है। अब चाहो तो इन्हें स्मॉल बना लो, मतलब जनरली आपको लिखा हुआ मिलेगा incident, Q absorb, Q reflection और क्यू ट्रांसमिशन, ठीक है। ये हमारे पास में कहां से आया, law of conservation of energy, ऊष्मा संरक्षण के, ऊर्जा संरक्षण के नियम से। भाई जितनी आएगी उतनी जानी चाहिए, तो आई कितनी थी, क्यू थी, उसके तीन टुकड़े हो गए, बस रिफ्लेक्ट, एब्जॉर्ब और ट्रांसमिट। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो यहां से हमारे पास में तीन नई टर्मिनोलॉजी और आती हैं, उन तीन नई टर्मिनोलॉजीज को हम लोग सीखते हैं। क्या है, पहला पॉइंट आता है कोफिशिएंट ऑफ Absorption. क्या आता है बेटा, कोफिशिएंट ऑफ Absorption. इसे हम लोग डिनोट करते हैं बेटा स्मॉल ए से। किससे डिनोट करते हैं, स्मॉल ए से। किससे डिनोट करते हैं, स्मॉल ए से। यस और नो?
अब ये जो स्मॉल ए है, इसमें देखो मैंने नाम क्या लिखा है, कोफिशिएंट ऑफ Absorption नाम लिखा है। तो ये जो ए होता है ना बेसिकली ये होता है ratio of absorb energy to the incident energy. Coefficient of absorption क्या है? Coefficient of absorption is defined as the ratio of the amount of energy absorbed by the body to the total energy incident on the body. इन दोनों का जो रेशियो होता है उसे यहां पर कहते हैं कोफिशिएंट ऑफ Absorption. हालांकि आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे कि हमारे पास में बॉडी भी दो तरह की होती है। ओ ये भी है क्या? यस। दूसरा पॉइंट है हमारे पास में कोफिशिएंट ऑफ Reflection. तो आप खुद से डेफिनेशन लिख सकते हैं। कोफिशिएंट ऑफ Reflection क्या होता होगा जरा सोचिए। इसे हम लोग स्मॉल are से डिनोट करेंगे। स्मॉल are में क्या होगा कि भैया it is defined as the ratio of the energy reflected to the total energy incident on the body. और इसी प्रकार से हमारे पास में एक और होता है तीसरे नंबर पे, इसे हम लोग कहते हैं कोफिशिएंट ऑफ Transmission. इसे हम लोग क्या कहते हैं बेटा? कोफिशिएंट ऑफ Transmission, ठीक है। और इसे हम लोग डिनोट करेंगे टी से। तो टी को डिफाइन किया जाता है, again it is also a ratio. तो ये किस किस का रेशियो होगा? The energy transmitted to the total energy incident. ध्यान से सुनना क्या बोला गया है, the energy transmitted to the total energy incident, इनका जो रेशियो है उन्हें कहते, उसे कहते हैं कोफिशिएंट ऑफ Transmission. हालांकि इनके अलग-अलग नाम और हैं। इस कोफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्ब, Absorption को एक और नाम दिया जाता है एब्जॉर्प्टेंस या फिर एब्जॉर्बिटी, Reflection या फिर रिफ्लेक्टिविटी, रिफ्लेक्टिविटी, ट्रांसमिशन या ट्रांसमिटेंस भी बोलते हैं इसे, या फिर ट्रांसमिटिव, ट्रांसमिटिविटी, ट्रांसमिटिविटी। वाह क्या नाम है। तो ये यहां पर हो गए, ठीक है। तो अब यहां पर एक और थोड़ा सा हमको लॉ पढ़ना है, वो क्या है, हम लोगों ने देखा था कि Q इंसिडेंट जो है वो क्यू ए प्लस का क्यू आर प्लस का क्यू टी के बराबर है। यस और नो, बिल्कुल सही बात है। मैंने क्या किया, मान के चलो यदि मैं इसमें डिवाइड कर देता हूं दोनों साइड से Q I, Q I, Q I और क्यू आई, बोलो क्या हो जाएगा। तो आप कहेंगे सर ये तो वन होते हुए नजर आ रहा है, ये आपका ए बनते हुए नजर आ रहा है, ये आपका आर बनते हुए नजर आ रहा है और ये आपका टी बनते हुए नजर आ रहा है। यदि आपको ये दिख गया है तो आप कह सकते हैं कि, कि हमेशा किसी भी बॉडी के लिए A plus R plus T will be equals to one. किसी भी बॉडी के लिए, याद रखना, किसी भी बॉडी के लिए, मतलब we are talking about for body, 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 किसी बॉडी के लिए ये बात हो रही है। क्या A plus R plus T equals to one, A plus R plus T equals to one, ठीक है, श्योर। अब कोई भी बॉडी पर Absorption, Reflection और Transmission, ये तीन ही फिनोमिना होने वाले हैं, इससे ज्यादा और कुछ नहीं होने वाला है। अब यहां पर यदि हम लोग कुछ बातें करते हैं तो वो बातें थोड़ी सी आगे चलती हैं और हमारे पास में पॉइंट था, मैंने आपको बोला था कि भैया आपके पास में जो बॉडी होती है ना वो भी दो टाइप की होती है। एक होती है ऑर्डिनरी बॉडी, क्या होती है? ऑर्डिनरी बॉडी। जब सिर्फ बॉडी वर्ड लिखा है तो हम लोग उसे कहते हैं ऑर्डिनरी बॉडी। और एक होती है हमारे पास में Black Body. क्या होती है? Black body. Black body मतलब जिसका रंग काला हो। अब देखो ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि जिसका रंग काला हो उसे Black Body कहेंगे, हालांकि हम लोगों को यहां पर Black Body से ज्यादा इंटरेस्ट है परफेक्ट Black Body. क्यों परफेक्ट Black Body में इंटरेस्ट क्यों है? क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा जो फिजिक्स में पढ़ते हैं तो हम लोग सारी चीजें आइडियल कंडीशन में पढ़ रहे होते हैं, तो यहां पर भी Black Body मतलब परफेक्ट Black Body के लिए बातें करेंगे। तो ऑर्डिनरी बॉडी और Black Body में डिफरेंस क्या होता है? What is the difference between ordinary body and black body? इसका एक सिंपल सा एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं। आप देखो जनरली क्या होता है कि जब सर्दियां होती हैं तो हम लोग डार्क कलर के कपड़े पहनते हैं, और जब गर्मियां आती हैं तो हम लोग पॉसिबली व्हाइट कलर या लाइट कलर के कपड़े पहनते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जो ब्लैक कलर के या डार्क कलर के कपड़े होते हैं सर्दियों में, तो वो क्या करते हैं, उस आने वाली इसको हीट को एब्जॉर्ब करते हैं और कम रिफ्लेक्ट करते हैं, है ना, ऐसा ही करते हैं, और अंदर अपने हीट को बनाए रखते हैं। जबकि गर्मियों में हम लोग क्या करते हैं, व्हाइट कलर के पहनते हैं। क्यों? क्योंकि आने वाली लाइट को वो ज्यादा से ज्यादा रिफ्लेक्ट कर सके, आने वाली लाइट को वो ज्यादा से ज्यादा रिफ्लेक्ट कर सके, इसके कारण ऐसा होता है, ठीक है। <coughs> तो बिल्कुल यही कुछ फिनोमिना यहां पर हमें देखने को मिलता है। यस और नो? तो हम लोग कहते हैं कि भैया परफेक्ट Black Body वो बॉडी होती है which observes, which absorb, sorry observe लिख दिया मैंने, बोल दिया, absorb all the energy, all the energy incident on it, एक बात को ध्यान रखना, जैसे ही ये स्टेटमेंट पढ़ाया जाता है इसके बाद में सब स्टूडेंट सिर्फ इसी वाले स्टेटमेंट को याद रखते हैं। आगे चल के हमारे पास में एक पॉइंट और आएगा और वो ये है कि जो ब्लैक होल होता है it is not a Black Body but the sun is the Black Body. याद रखना, स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल हो सकता है। ब्लैक होल क्या है? ब्लैक होल, ब्लैक होल क्या होता है? ब्लैक होल वो ऐसा है बेटा, इस पे यदि लाइट भी गिरती है तो वो उसे भी उसमें से बच के जाने नहीं देता है, है ना, वो ब्लैक होल का कॉन्सेप्ट है। और सन क्या है? सन भैया आपके रेडिएशंस को एमिट करता है और वो सन जो, अ, एनर्जी को एमिट करता है वो एनर्जी हमारे पास में पहुंच रही होती है। आगे चल के इस पे डिस्कशन होगा, अभी बस याद रखना black hole is not a Black Body, black hole is not a Black Body. और याद दूसरा पॉइंट रखना है, sun is a Black Body, sun जो है वो Black Body है। कई लोग अब क्या करेंगे, दोपहर के टाइम पे छत पे जाएंगे और सूरज को देखेंगे और बोलेंगे सर सूरज तो काला दिखता ही नहीं है, आप कैसे बोले जबकि ब्लैक होल तो काला दिखता है। या कुछ कॉन्सेप्ट्स और हैं जो हम लोगों को अभी यहां पर नहीं पता है, ठीक है। अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, ऑर्डिनरी बॉडी और Black Body में हम लोग बात कर रहे हैं परफेक्ट Black Body पे। Black Body का सिंपल मतलब यही है, ऐसी बॉडी जिसका रंग काला है, और ऑर्डिनरी बॉडी मतलब तो काले रंग को छोड़ के कोई भी बॉडी की जब आप बात कर रहे हो तो वो ऑर्डिनरी बॉडी हो गई। लेकिन Black Body में हमारा जो मेन फोकस है वो है परफेक्ट Black Body. और परफेक्ट Black Body अभी के लिए इंट्रोडक्शन के लिए मैं कह रहा हूं, ऐसी body which absorb all the energy which is incident on it, इस पर पड़ने वाली पूरी एनर्जी को वो क्या कर लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल होते हैं, जैसे, अ, परफेक्ट Black Body नेचर में वैसे तो अवेलेबल है नहीं, परफेक्ट Black Body नेचर में कोई भी अवेलेबल नहीं है, लेकिन कुछ चीजें हैं जैसे लैंप, लैंप ब्लैक है, लैंप ब्लैक ये क्या करता है, it is approximately 98% Black Body. Lamp black is 98% perfect Black Body. मतलब ये क्या करता है, लगभग 98% रेडिएशंस को क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इसे हम लोग परफेक्ट Black Body की तरह यूज कर लेते हैं। लेकिन हमारे यहां पर एक साइंटिस्ट होकर गए, उन्होंने एक परफेक्ट Black Body आर्टिफिशियली बनाई और उस बॉडी को हम लोग कहते हैं Ferry's Black Body. क्या कहते हैं बेटा, उस बॉडी को हम लोग नाम देते हैं Ferry's Black Body. उन्होंने क्या किया होगा, उन्होंने कुछ थोड़ी सी बुद्धि लगाई। उन्होंने क्या किया, थोड़ी सी बुद्धि लगाई और उस बुद्धि के बल पर उन्होंने एक Black Body को तैयार किया। उन्होंने क्या किया कि एक मेटल का एक ऐसा एक ऐसा कुछ तो भी गोला सा बनाया और इस गोले के दो वॉल बनाई। इस गोले पे क्या बनाई बेटा, दो वॉल बनाई और एक छोटा सा होल छोड़ दिया। छोटा सा क्या छोड़ दिया, हॉल होल छोड़ दिया और इस पर निकल की कर दी पॉलिश, अंदर बाहर स्ट्रॉन्ग वाली, ठीक है। क्या कर दी, निकल की पॉलिश कर दी। यहां पर एक छोटा सा क्या छोड़ दिया, होल छोड़ दिया, ताकि इसमें से एनर्जी अंदर आ सके। और यहां पर एक रिफ्लेक्टर लगा दिया और ये कोनिकल रिफ्लेक्टर ऐसा कुछ तो भी यहां पर उन्होंने लगा दिया, ठीक है। अब ये जो है बेसिकली ये क्या कर रहा है, ये कोनिकल प्रोजेक्शन लेता है और, और इसके ऊपर में उन्होंने लैंप ब्लैक डाल दिया। ता क्यों ऐसा किया, क्योंकि यहां से जो एनर्जी आती है वो सीधी यहां पर आनी चाहिए और आने के बाद में 98% क्या हो गई, एब्जॉर्ब हो गई। मैंने यहां पर एक पॉइंट और गलत लिख दिया है, अंदर वाली बॉडी निकल से नहीं हो सकती, क्योंकि निकल से होगी तो रिफ्लेक्ट करेगी। ओके, तो अंदर वाली बॉडी जो है वो लैंप ब्लैक है, ठीक है। अंदर में क्या कर दिया, लैंप ब्लैक डाल दिया। इससे क्या हुआ कि यहां पे मान के चलो लाइट आई तो इसका 98% तो लगभग यहां क्या हो गया, एब्जॉर्ब, 2% बचा जो रिफ्लेक्ट होगा वो यहां चला गया। फिर यहां पर जो 2% था उसका 98% क्या हो गया, एब्जॉर्ब, यहां से अंदर गया। फिर ऐसे तो ये जो है ना, ये पूरा अंदर ही अंदर घूमते रहते हैं radiation, और हम लोग ऐसा मान लेते हैं कि लगभग आपका 100% क्या हो गया, आ, जो एनर्जी इस पे आई थी वो यहां पर एब्जॉर्ब हो गई। सो इसके कारण यहां पर क्या होता है, इस बॉडी को हम लोग कहते हैं Ferry's Black Body, जिसे हम लोग परफेक्ट Black Body मान लेते हैं। अब यहां पर एक छोटा सा पॉइंट और है, उसको भी समझ लीजिए। ये पूरी की पूरी जो बॉडी है ना, वो Black Body नहीं है। एक यहां पर जो पॉइंट है वो ये है कि ये बीच में जो स्पेस है वो क्या है, ये एम्प्टी स्पेस है। ये क्या है, एम्प्टी स्पेस है। एम्प्टी स्पेस है मतलब क्या है, बेसिकली ये वैक्यूम है। इसका रीजन क्या है, ताकि कंडक्शन की कारण हीट का ट्रांसफर ना हो सके, तो इसलिए उन्होंने यहां पर वैक्यूम रखा है, ताकि कंडक्शन से हीट बाहर ट्रांसफर ना हो सके। बाहर यहां पर पॉलिश कर दी है, रिफ्लेक्टर कर, पूरी तरह से रिफ्लेक्टर लगा दिया है, ताकि जितनी एनर्जी इस पे गिरे वो पूरी की पूरी क्या हो जाए, रिफ्लेक्ट हो जाए, ताकि ये बाहर का टेम्परेचर अंदर को, अंदर वाले टेम्परेचर को अफेक्ट ना कर सके। तो इस प्रकार से उन्होंने एक बॉडी बनाई जिसे उन्होंने बोला perfect black body, Ferry's black body. यहां पर जो काम की चीज है ना, जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये समझ लीजिए, वो ये है कि भैया यहां पर इस पूरी बॉडी को हम लोग Black Body नहीं बोलते हैं, बल्कि ये जो छोटा सा अपर्चर है, ये जो छोटा सा जो स्मॉल अपर्चर है, Basically this aperture is the black body, small aperture is the black body, not the whole structure. क्या याद रखना है? This small aperture is the black body, not the whole structure. ये पूरा स्ट्रक्चर Black Body नहीं है, बल्कि ये जो छोटा सा छेद है, जो छोटा सा यहां पर छिद्र बनाया गया है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, वो हमारा परफेक्ट Black Body होता है। क्योंकि इसने क्या किया, इस छोटे से एरिया ने क्या किया, जितना radiation उस पे आया था उसे पूरा एब्जॉर्ब कर लिया। अभी आपको ऐसा लग रहा होगा, आगे चल के हम लोग बात करने वाले हैं, एक्चुअली मैं लिख बता ही देता हूं। The amount of energy absorbed is equal to amount of energy release, तो उसे हम लोग कहते हैं Black Body. उसे हम लोग क्या कहते हैं? Perfect Black Body. जितना एनर्जी उस पे आया उतना ही यदि पूरा का पूरा वो छोड़ दे तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? परफेक्ट Black Body कहते हैं। ये होता है कहानी एक्चुअल वाला। यस और नो? आगे चल के हम लोग कुछ और टर्मिनोलॉजी देखो, ये छोटे छोटे से टर्मिनोलॉजीज हैं जो आपको धीरे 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 क्या होने वाले हैं, आने वाले हैं। इनको बस आपको दिमाग में बिठाना है। अब इसमें क्या क्वेश्चन बनेगा, आप थोड़ा सा रीड करेंगे तो आपके दिमाग में सारी चीजें बैठ चुकी होंगी। काम की चीज क्या है भैया, ये जो स्मॉल अपर्चर है यही आपका Black Body है। ये पूरा कंस्ट्रक्शन में कुछ काम नहीं आने वाला है। आप एनसीईआरटी उठा के देखना, उसमें बहुत ही कम कंटेंट दिया हुआ है, हम लोग बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर हमारे पास में अगला जो पॉइंट आता है वो आता है spectrum of Black Body. ये स्पेक्ट्रम क्या होता है? Spectrum of black body radiation, spectrum of black body radiation. जब हम लोगों ने इंटेंसिटी वर्सेस ग्राफ, वेवलेंथ का ग्राफ बनाया तो वो हम लोगों ने, मतलब कुछ साइंटिस्ट ने बनाया होगा, उन्होंने क्या किया, स्पेक्ट्रल Emissive Power मतलब लैम्बडा और ई लैम्बडा, बेसिकली इसके बीच में क्या किया, एक ग्राफ बनाया। ये क्या है, E lambda is the spectral emissive power है। उन्होंने क्या किया, उन्होंने कुछ प्रैक्टिकल चीजें ऑब्जर्व करी। एक बात ध्यान रखना, मैं कभी-कभी ना एब्जॉर्ब और ऑब्जर्व में गलती कर जाता हूं बोलते समय। एब्जॉर्ब की जगह ऑब्जर्व बोल जाता हूं और ऑब्जर्व की जगह एब्जॉर्ब बोल जाता हूं, तो स्टेटमेंट की भावना का ध्यान रखें, ठीक है। अब मैं यहां पर क्या बोल रहा हूं कि साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया, क्या किया कि उन्होंने वेवलेंथ वर्सेस इंटेंसिटी का ग्राफ बनाया, जिसे स्पेक्ट्रल Emissive Power भी कहा जाता है, स्पेक्ट्रल Emissive Power भी कहा जाता है।
स्पेक्ट्रल Emissive Power का ग्राफ बनाया विद रिस्पेक्ट टू वेवलेंथ। जब ये ग्राफ इन्होंने बनाया तो ये ग्राफ कुछ ऐसे टाइप के नजर आए, ठीक है। ये ग्राफ जो बनाए गए थे वो अलग-अलग टेम्परेचर पर बनाए गए थे। ये ग्राफ जो बनाए गए थे वो कैसे बनाए गए थे? अलग-अलग टेम्परेचर पर बनाए गए थे। मान लो लगभग ये 1000 केल्विन, लगभग 2000 केल्विन, लगभग 3000 केल्विन। दिख तो रहा है क्या? मैं देख तो लूं पहले। हाँ दिख तो रहा है। सो, यहां पर क्या ऑब्जर्व किया गया, जो इसका जो पीक है ना, देखो ये पीक देखो किस प्रकार से चल रहा है। मतलब जैसे जैसे टेम्परेचर को इंक्रीज किया गया द ई लैम्बडा तो इंक्रीज हुआ, बट लैम्बडा क्या हुआ, डिक्रीज हुआ। ये कहानी इन्होंने प्रैक्टिकली क्या करी, ऑब्जर्व करी। मतलब यहां पर जो पीक वैल्यू जो है वो शिफ्ट हो रही है, पीक वैल्यू उस पर्टिकुलर लैम्बडा के लिए क्या हो रही है, शिफ्ट हो रही है। और इसी चीज का एनालिसिस करके आगे चल के एक वेन करके साइंटिस्ट आए, उन्होंने बोला कि भैया जो थर्मल रेडिएशंस एमिट हो रहे होते हैं उनकी जो वेवलेंथ होगी, कुछ ना कुछ वेवलेंथ होगी कि नहीं होगी? यस होगी। तो टेम्परेचर बढ़ने पर वेवलेंथ डिक्रीज होती है, टेम्परेचर बढ़ने पर उस मैक्सिमम एनर्जी की जो वेवलेंथ होती है वो क्या हो रही है, डिस्प्लेस हो रही है। और क्या हो रही है, डिस्प्लेस किधर हो रही है, लोअर साइड में डिस्प्लेस हो रही है। इस बेसिस पर आपका एक लॉ बना है और इस लॉ का नाम है Wein's Displacement लॉ। इस लॉ का नाम क्या है, Wein's, W E I N, Wein's displacement law. क्या है, Wein's Displacement लॉ इस लॉ का नाम है। ये कहता है कि भैया the maximum wavelength of the thermal radiation is inversely proportional to temperature, inversely proportional to temperature. और इसे यदि मैं इक्वल टू का साइन लगा दूं तो यहां पर एक कोफिशिएंट लगाना पड़ेगा, कांस्टेंट लगाना पड़ेगा। इसे कहा जाता है, बी को कहा जाता है वेन्स कांस्टेंट। इसे क्या कहा जाता है, वेन्स कांस्टेंट। इसमें याद एक बात को ध्यान रखिए, इसमें एक वर्ड आ रहा है डिस्प्लेसमेंट। ये डिस्प्लेसमेंट वर्ड किसको बता रहा है? ये डिस्प्लेसमेंट वर्ड बता रहा है इस ग्राफ के ऑब्जर्वेशन को। क्या कि देखो, पहले देखो यहां पर ध्यान से देखो, ये पीक यहां है, इस जगह पर है, फिर देखो इस पीक को यहां पर है, फिर ये वाले पीक को देखो थोड़ा यहां पर है। ये पीक जो है ना ये शिफ्ट होते जा रहा है, मतलब पीक हैज बीन शिफ्टेड।
और किस प्रकार से शिफ्ट हो रहा है, देखो वेवलेंथ डिक्रीज हो रही है, टेम्परेचर आपका इंक्रीज हो रहा है। यहां पर आपका 1000 केल्विन था, यहां 2000, यहां 3000। अच्छा ये डेटा रफ है अप्रोक्सीमेटली समझाने के पर्पज से, कुछ भी डेटा हो सकता है, but what I am saying कि टेम्परेचर बढ़ रहा है, बस ये सही बात है। और टेम्परेचर बढ़ने पर ये जो लैम्बडा की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो क्या आ रही है, शिफ्ट हो जा रही है। क्या ये बात समझ में आई? और इसी को उसने क्या कर दिया, एक लॉ के फॉर्म में डाल दिया, और उसने बोला कि भैया टेम्परेचर इंक्रीज होने पर द मैक्सिमम वेवलेंथ जो होती है वो क्या होती है, डिक्रीज होती है। तो उसने अपना एक कांस्टेंट दे दिया और इस कांस्टेंट को हम लोग कहते हैं वेन्स कांस्टेंट या Wein's Displacement कांस्टेंट। और इस बी की जो वैल्यू होती है वो 2.898 into ten to the power minus three M K. अच्छा इसको बत, इसको पढ़ के बता सकते हैं स्मॉल एम के का मतलब क्या है? स्मॉल एम कैपिटल के लिखा है, इसका मीनिंग बता दीजिए सबसे पहले। कितने लोगों के दिमाग में आ चुका है कि इसका मीनिंग ये है? फटाफट 2.898 into ten power minus three M K, ये है, सही बताना कितने लोगों को सही आ रहा है। ये है मीटर कैल्विन। क्या है? मीटर कैल्विन। कई लोगों ने मिली कैल्विन सोच लिया होगा, क्या सोचा होगा I don't know, but metre kelvin है। क्यों? क्योंकि आपको यूनिट्स एंड मेजरमेंट चैप्टर याद नहीं है, इसके लिए आपने गलती करी। Lambda maximum into T, lambda क्या है? वेवलेंथ। वेवलेंथ किसमें मेजर होगी? मीटर में। टी क्या है? टेम्परेचर। टेम्परेचर किसमें मेजर होगा? कैल्विन में। तो मीटर कैल्विन। स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा सा सवाल आ सकता है, यस और नो, श्योर हुए। अब यहां पर एक बात को ध्यान रखिए, क्या है, यदि सवाल आना है तो डायरेक्टली आएगा या फिर कंपैरिजन के लिए सवाल आते हैं। सवाल कैसे कंपैरिजन के लिए? तो मैं अभी देखो आज के लेक्चर में मेरा टारगेट ये है कि हम लोग यहां पर पूरी जो थियरी है उसको खत्म करेंगे। तो ये थियरी पॉइंट, पॉइंट है, सवाल इस पे आप इजीली कर सकते हो। टेम्परेचर बढ़ाएंगे, वेवलेंथ अलग अलग करवाएगा, बोलेगा 4000 केल्विन पे ये वेवलेंथ आ रही है तो बताओ 6000 पे कितनी आएगी, आराम से कर सकते हो, कांस्टेंट करके सॉल्व करना है। इससे ज्यादा हलवा सवाल और क्या होगा, कुछ भी नहीं है। यस और नो। सो अब यहां पर लॉ को यदि मैं लिखना चाहूं, लिखूं क्या? मैंने लिखा नहीं है ना लॉ को इस बार, चलो लिख देते हैं। Wein's Displacement लॉ। ये क्या कहता है? The wavelength, the wavelength for which spectral emissive power, spectral emissive power of a black body, of a black body is maximum is inversely proportional to temperature, inversely proportional to temperature, inversely proportional to temperature. अलग-अलग तरह से स्टेटमेंट दिए जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्लियर। ये छोटा सा इसका क्या है, लॉ है, Wein's Displacement लॉ, कितना आसान सा है, है ना। ओके, चलो अब हम लोग क्या करते हैं, यहां पर है ना ये जो Emissive Power वर्ड आ रहा है इसको समझते हैं, ये Emissive Power आखिर क्या चीज होती है। Let's learn, let's learn the next point which is called as emissive power. यहां पर ये जो वर्ड आ रहा है ना Emissive Power, आखिर ये चीज है क्या? Emissive Power जब मैं बोलता हूं तो वो क्या होती है? What is this emissive power? Generally अब देखो यहां पर इसको हम लोग डिनोट करते हैं ई से। किससे डिनोट करते हैं? कैपिटल ई से डिनोट कर लेते हैं। बेसिकली Emissive Power क्या है? Energy per unit time per unit area. इसलिए मैंने पहले वर्ड याद की, याद कीजिए, मैंने लिखा था स्पेक्ट्रल Emissive Power में वर्ड लिखा था इंटेंसिटी। तो इंटेंसिटी की डेफिनेशन क्या होती है? Energy per unit time per unit area. वही यहां पर भी है, बट यहां पर क्या हो रही है कि पर्टिकुलर चीजों में यहां पर बस वर्ड और थोड़ा सा फर्क आने वाला है। क्या फर्क आने वाला है कि देखो क्या होता है, जैसे कोई चीज है, ठीक है, किसी एक, एक बॉडी, एक कॉमन सेंस वाला एक एग्जांपल मैं आपसे बोलता हूं, ठीक है। हमारे पास में एक किलो की एक बॉल है, ठीक है, और उसको मैंने मान के चलो आ, ये कर दिया, क्या बोलते हैं, एक किलो की बॉल है, मान चलो एक मेटल का एक इतना सा बड़ा पीस है, ठीक है, एक तो मोटा पीस है और एक, एक उतने ही पीस को क्या कर दिया है, पीट पीट पे पीट पीट के चपटा कर दिया, उसको लंबा कर दिया, और दोनों में को, दोनों को सेम गर्म किया गया है, दोनों को क्या किया गया है, सेम गर्म किया गया है। अब यदि उसको ठंडा होने के लिए रख दिया जाए तो कौन सा जल्दी ठंडा होगा? जाहिर सी बात है जो ज्यादा बड़ा होगा वो ज्यादा ठंडा होगा। क्यों ऐसे आपने? सर ये तो हमने कॉमन सेंस, ये तो बचपन से देखते आ रहे हैं। इन्हीं बचपन से देख, आप जो चीजों को बचपन से देखते आ रहे हो, जिन्हें आप, अ, ऑब्जर्व करते आ रहे हो, उन्हीं के बेसिस पर ये सारी चीजें यहां पर दी गई हैं। यस और नो? सो हम लोग बात करते हैं emissive power of a body, emissive power of a body At given temperature, याद रखना यहां पर एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर बात हो रही है। At given temperature is defined as, is defined as the energy, the energy किसका लिख रहा हूं मैं, emissive energy emitted by, emitted by the body by unit exposed area, unit exposed area, exposed surface area per unit time, per unit time. तो इसे कहा गया है, क्या कहा गया है बेटा, emissive power of the body, emissive power of the body कहा गया है। किस चीज को, it is the what, emissive power of the body is at given temperature defined as the energy emitted, energy emitted, yes और नो। अब एक बात बताओ, मैंने आपको बताया था कि एवरी बॉडी जिसका टेम्परेचर जीरो केल्विन से बड़ा होता है वो radiation को एमिट करती है, यस और नो। अब हम लोग क्या करेंगे, उसके यूनिट एक्सपोज्ड सरफेस एरिया पर बात करेंगे। एक्सपोज्ड सरफेस एरिया, मैं वर्ड या क्या कर रहा हूं, एक्सपोज मतलब जो खुला हुआ है, जो एनवायरमेंट के लिए खुला हुआ है, उस एक्सपोज्ड सरफेस एरिया की बात करनी है और यूनिट टाइम में हमको बात करनी है। ठीक है, हम लोगों ने माना कि यहां पर हम लोगों ने कुछ ऐसी चीजों को ले लेते हैं, जैसे ये जो एनर्जी एमिटेड है इसको मैंने मान लिया Q। Q is the what, energy emitted, energy emitted. मैंने मान लिया कैपिटल ए को मान लिया एरिया एक्सपोज्ड या एक्सपोज्ड एरिया, और टी को मैंने मान लिया टाइम, टी को मैंने क्या मान लिया, टाइम। तो भैया यहां पर ई का जो फॉर्मूला आएगा वो आएगा Q upon A T. E का फॉर्मूला क्या आएगा, Emissive Power का फॉर्मूला आएगा Q अपॉन ए टी। तो Q is the energy emitted, तो हो सकता है हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी बना सकते हैं। क्या इस पर आया हुआ न्यूमेरिकल आपका गलत होगा? Q is the amount of energy, A is the area, surface area. अब बोलो सरफेस एरिया निकालना है स्फीयर का फोर पाई आर स्क्वायर। कोई आपके पास में क्यूब है या क्यूबॉइड है, क्यूब है तो सिक्स ए स्क्वायर, क्यूबॉइड है तो two into L B plus B H plus H L, यही दो तीन स्टैंडर्ड बॉडी होती है। या फिर आपके पास में सिलेंडर दे दिया पाई आर स्क्वायर एच, वॉल्यूम हो गया पाई आर स्क्वायर एच। ध्यान रखो क्या बोल रहे हैं, two pi R R plus L, yes. तो ये छोटे छोटे से एरिया है। टी टाइम है, कितने टाइम के लिए बात चल रही है, मतलब देगा कि भैया दस जूल एनर्जी क्या हो रही है? पांच सेकंड में दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर वाले एरिया से बाहर निकल रही है, तो इसकी जो स्पेक्ट्रल Emissive Power आएगी वो आएगी कितनी बेटा? E will be equals to 10 joule energy from 2 meter square area in 5 second. So answer will be 1 watt per meter square. क्या ये इंटेंसिटी की यूनिट नहीं है? बिल्कुल इंटेंसिटी की यूनिट है। तो इसलिए हम लोग Emissive Power एक तरह से इंटेंसिटी ही है। यस, गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? बिल्कुल सिंपल सी चीजें हैं। अब जैसे मैंने यहां पर एक वर्ड लिखा है Emissive Power, वैसे ही हम लोगों को यहां पर आगे बात करनी है एक और टर्मिनोलॉजी। देखो मैं क्या बोल रहा हूं, यहां पर आपको छोटी छोटी सी छोटी छोटी सी टर्मिनोलॉजी के बारे में यहां पर बातें करनी है। हम लोग Emissive Power के बाद में बात करेंगे factors, factors affecting, factors affecting Emissive Power. बताओ कौन कौन से फैक्टर्स पर ये Emissive Power डिपेंड करेगी? कॉमन सेंस है, खुद से बताना है। पहला पॉइंट टेम्परेचर। क्यों भैया टेम्परेचर? तो डेफिनेशन को फिर से एक बार खोल के देखो, what is written over there. Definition में क्या लिखा है? डेफिनेशन पे यहां पर एक वर्ड लिखा है एट गिवन टेम्परेचर। कोई तो भी टेम्परेचर पर बात चल रही है, मतलब आपका टेम्परेचर क्या है? कांस्टेंट है। दूसरा क्या होगा? नेचर ऑफ बॉडी, भैया इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्यों? लकड़ी है कि लोहा है, कौन जल्दी ठंडा होगा, कौन जल्दी गर्म होगा? तीसरा क्या होता है? एक्सपोज्ड एरिया, कितना एरिया जो है वो उसका क्या है, एक्सपोज्ड है। उसके अलावा एक और पॉइंट होता है और वो होता है बेटा नेचर ऑफ सराउंडिंग, मतलब आप उस चीज को कहां ठंडा करना चाह रहे हो, ये भी तो इंपॉर्टेंट फैक्टर है। नहीं तो पता लगा आप भट्टी में रख दिए, आ, किसी फर्नेस में रख दिए और आप बोले हो जा ठंडा, कैसे हो जाएगी? वो तो नीचे से और गर्म हो जाएगी। यस और नो? तो आपने बोला बिल्कुल सही बात यहां पर आती है। अब जब हम लोगों ने एमिसिव, स्पेक्ट्रल Emissive Power इस चीज को सीख लिया है, तो अब हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं एक और छोटे से टर्मिनोलॉजी की, और जिसका नाम है Absorptive Power. क्या नाम है बेटा? Absorptive Power. टर्मिनोलॉजी सीखनी है आज तो बहुत सारी। Absorptive Power. अच्छा अब एक बात बताइए, Absorptive Power का क्या मीनिंग आप लिख सकते हैं? आप दिमाग में क्या सोचते हैं कि क्या होगा Absorptive Power? सोचिए, जब हम लोग बात कर रहे थे स्पेक्ट्रल, सॉरी, जब हम लोग बात कर रहे थे Emissive Power में, तो Emissive Power में मैंने क्या डेफिनेशन लिखवाई थी? Emissive Power में मैं बोल रहा था कि भैया the amount of radiant energy, sorry क्या बोल रहा था, At a given temperature, at a given temperature the amount of energy emitted, amount of energy emitted per unit area per unit time, बराबर है। अब यहां पर मैंने वर्ड यूज किया Absorptive Power, मैंने वर्ड क्या यूज किया है? Absorptive Power. इसका मतलब यह है कि एनर्जी को क्या करना है? एब्जॉर्ब करना है। क्या करना है? एब्जॉर्ब करना है। सो बताइए क्या होगा यहां पर? Absorptive power, absorptive power of a body at given temperature, again देखो वर्ड आ गया, at given temperature is defined as, defined as amount of radiant energy, amount of radiant energy absorbed by, absorbed by a body per unit area, per unit area, per unit time, per unit time. इसे हम लोग क्या कहेंगे बेटा? आ, Absorptive Power कहेंगे। यस और नो? इसे क्या कहेंगे? बिल्कुल सेम जैसे वहां पर Emissive Power कर रहा था बिल्कुल वैसे ही कहेंगे। यहां पर बस एक, एक स्टार वाला पॉइंट है, the body, the body which absorb, the body which absorb all the radiations, all the radiations of all wavelength, of all wavelength. अब देखो ये वाली बात क्लियर होनी चाहिए, यदि radiation है तो उसके पास में वेवलेंथ होंगे। Is called as, is called as perfect black body. ये बात समझ में आ गई? ऐसी बॉडी जो उस पर गिरने वाले सारे उसको क्या कर लेती है? एब्जॉर्ब कर लेती है, उसे क्या बोलते हैं? Perfect Black Body. और वैसे Absorptive Power क्या होती है वो आपको यहां पर मैंने बतला दिया है। यस और नो, तो आपने बोला बिल्कुल सही बात है। अब इसमें भी वही सारी चीजें आएंगी, किस किस पर डिपेंडेंसी होगी, तो आप लिखेंगे, अ, टेम्परेचर पर, नेचर ऑफ द बॉडी पर, एक्सपोज एरिया पर और नेचर ऑफ द सराउंडिंग पर Absorptive Power डिपेंड करने वाली है। ठीक है, ओके। अब यहां पर हमारे पास में एक पॉइंट आता है और वो पॉइंट आता है coefficient of, coefficient of emission, या फिर हम लोग इसे कहेंगे Emissivity. क्या कहेंगे बेटा? Emissivity, जिसे हम लोग डिनोट करेंगे स्मॉल ई से, जिसे हम लोग डिनोट करेंगे किससे? स्मॉल ई से। इसे हम लोग यहां पर डिनोट करेंगे। ये स्मॉल ई कैसे डिफाइन किया गया है बेटा? स्मॉल ई को डिफाइन किया गया है ई डिवाइडेड बाई ईबी। मतलब क्या है बताओ? तो कैपिटल ई क्या है? अभी आपने पढ़ा था स्पेक्ट्रल Emissive Power या Emissive Power, स्पेक्ट्रल नहीं, स्पेक्ट्रल लिखते समय हम लोग लैम्बडा भी यूज करते हैं, यहां सिर्फ और सिर्फ वेवलेंथ Emissive Power की बात कर रहा हूं। क्या है ई? कैपिटल ई क्या है? Emissive Power, मतलब energy emitted, energy emitted by an ordinary body, ध्यान रखना ordinary body at given temperature per unit area per unit time, per unit area per unit time, ये है आपका ई। अब यहां पर ये जो ई भी लिखा है ना, ये क्या है? ये बिल्कुल सेम चीजें हैं, मतलब एनर्जी एमिटेड ही है, एनर्जी एमिटेड ही है बाय अ Black Body. बस क्या डिफरेंस आ गया यहां पर बेटा वर्ड में? Black Body. जो मैं यहां पर वर्ड लिख रहा था ना, एक ऑर्डिनरी बॉडी, उसकी जगह यहां पर वर्ड आ गया energy emitted by a black body at given temperature, at given temperature per unit area, per unit area per unit time, per unit area per unit time, उसे हम लोग कहेंगे एनर्जी ईबी। उसे क्या कहेंगे? ईबी। देखो मतलब है तो दोनों भी Emissive Power, मतलब ई का मतलब क्या है? Emissive power of black body, sorry emissive power of ordinary body, ordinary body और emissive power of, emissive power of black body, इन दोनों का जो रेशियो होता है ना, उसे हम लोग कहते हैं कोफिशिएंट ऑफ एमिशन या Emissivity. उसे हम लोग क्या कहते हैं? कोफिशिएंट ऑफ एमिशन या Emissivity. सो ध्यान रखना, कोफिशिएंट ऑफ एमिशन या Emissivity यदि कहीं दिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है? It is the ratio of capital E by capital EB, मतलब द वो emissive power of ordinary body और emissive power of black body, इन दोनों का जो रेशियो होता है उसे हम लोग स्मॉल ई कहते हैं, जिसे कोफिशिएंट ऑफ एमिशन या Emissivity कहा जाता है। क्या ये बात समझ में आ रही है? अब यहां पर एक बात याद रखिए, क्या होता है कि यदि आपके पास में कोई परफेक्ट Black Body है, हमारे पास में यदि कोई परफेक्ट Black Body है, कोई परफेक्ट Black Body है, तो उसके लिए Emissivity की वैल्यू क्या होती है? वन होती है। क्या होती है? वन होती है। परफेक्ट Black Body के लिए कोएफिशिएंट, अ, ई क्या होगा? वन। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि यदि आपने बॉडी को पहले से ही ब्लैक रख लिया है तो भैया ऊपर भी, अ, Emissive Power of Black Body रखनी पड़ेगी और नीचे भी Emissive Power of Black Body रखनी पड़ेगी, दोनों कट के वन हो जाएँगे। लेकिन यदि हमारे पास में कोई है परफेक्ट रिफ्लेक्टर बॉडी, क्या है बेटा? परफेक्ट रिफ्लेक्टर बॉडी, यस और नो, तो इसके लिए ई की वैल्यू होती है जीरो। इसके लिए क्या होती है? ई की वैल्यू जीरो होती है। लेकिन जो ऑर्डिनरी बॉडीज होती हैं उनके लिए जीरो और वन के बीच में होता है। क्या ये बात समझ में आ रही है? सर ये कैसे आया? तो इसका रीजन ये है कि जो गुड एब्जॉर्बर होते हैं वही गुड एमीटर होते हैं। इसका रीजन क्या है? Good absorb, absorbers are good emitter, are good emitter. लेकिन हमारी जो बॉडी दी गई है वो परफेक्टली रिफ्लेक्टर बॉडी है, तो वो यदि एब्जॉर्ब ही नहीं करेगी, वो सारा का सारा रिफ्लेक्ट कर देगी, तो उसके लिए कोएफिशिएंट, अ, एब्जॉर्बिटी क्या हो जाएगी? जीरो। मतलब वो एब्जॉर्ब नहीं कर रही है। और यदि Absorption जीरो है तो एमिशन भी क्या हो गया? जीरो। और एमिशन जीरो हो गया ऑर्डिनरी बॉडी का, तो भैया आप फॉर्मूला लगा के देख लो, ई बराबर था capital E upon E B, E B तो कुछ ना कुछ होगा, लेकिन Emissive Power of that body will be zero. Why the zero? Because the good absorbers are good emitter, but since the given body is reflector, तो उसने अपने ऊपर आने वाली बॉडी में से, अ, अपने ऊपर आने वाली एनर्जी का कुछ भी एब्जॉर्ब नहीं किया, कुछ भी एब्जॉर्ब नहीं किया हो तो ई की वैल्यू जीरो, और ऊपर जीरो है नीचे कुछ भी होने तो zero divided by any number, भैया zero divided by any number, answer will be zero. Zero divided by any number, answer will be zero. तो इसलिए परफेक्ट रिफ्लेक्टर बॉडी जो होती है उसके लिए ई की वैल्यू जीरो होती है। बट यहां पर एक बात ध्यान रखना कि फॉर ऑर्डिनरी बॉडी, जो साधारण बॉडी होती है, ऑर्डिनरी बॉडी, इसके लिए बेटा ई की वैल्यू जो है वो जीरो और वन के बीच में होती है। ये काम का डेटा है, ये क्या है हमारा काम का डेटा है। यस और no? So good absorbers are good emitter. किसके लिए बात चल रही है ये सारी चीजें बेटा याद रखना, हीट के लिए बात चल रही है यहाँ पे। हालाँकि ये कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो लाइट के लिए भी आगे काम में आ जाते हैं, लेकिन यहाँ अभी हम लोग पर्टिकुलरली बात कर रहे हैं किसके लिए, हीट के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग, थोड़ा सा और बचा है बेटा चैप्टर, ध्यान रखिए, कोई ऐसा ज्यादा ये नहीं बचा है। अब हम लोग बात करते हैं Kirchhoff's Law of Radiation पर। Kirchhoff's Law of Radiation, Kirchhoff's Law of Radiation ये क्या कहता है? ये कहता है भैया ए बराबर ई, ये कहता है ए बराबर ई। मतलब क्या है? ए क्या है याद करो, आपको याद होगा ए बराबर था Q A upon Q I और ई बराबर है E upon E B, yes और नो। और ये कह देता है कि भैया ए बराबर है ई। अब बेसिकली देखो क्या हो रहा है ना, यहां पर तो एनर्जी से रिलेटेड बात हो रही है, तो भैया हम लोग यहां पर Q A, Q A upon A into T लगा देता हूं और Q I upon A into T लगा देता हूं। ठीक है भाई, देखो ई का फॉर्मूला क्या था हमारे पास, ई का formula Q upon A T था ना, तो वही यहां पर लगा दिए। तो बेसिकली हमारे पास में यहां जो चीजें आ रही हैं वो किस प्रकार से आ रही हैं, क्यू ए मतलब मैं लिख देता हूं ई ए अपॉन ई आई और ये यहां पर आ रहा है ई अपॉन ई बी। तो ये किरचॉफ का जो नियम है वो कहता है कि भैया ए बराबर ई होना चाहिए। मतलब किरचॉफ का law, Kirchhoff's Law of Radiation कहता है कि at any temperature, at any temperature, किसी भी टेम्परेचर पर कोई भी बॉडी जितनी एनर्जी एब्जॉर्ब करती है उतना ही क्या करती है, रिफ्लेक्ट, सॉरी एमिट करती है। तो कहता है at any temperature for a given body, किसी भी दी गई बॉडी के लिए कोफिशिएंट ऑफ Absorption या मैं बोलूं absorptivity is equal to emissivity. देखो अब मैं ये लॉ मैं चाहूं तो इसे प्रूव कर सकता हूं, लेकिन that will only waste your time. याद रखना है कि भैया ए बराबर क्या होता है, ई होता है। यस और नो, क्या याद रख पाओगे या नहीं रख पाओगे? ठीक है, that's the story of Kirchhoff's Law of Radiation. कई लोग बोलेंगे सर यहाँ पे आपने बहुत तगड़ा वाला शॉर्टकट मार दिया। यस बेटा, I know that, but आप एनसीईआरटी को जाके एक बार देखिए, क्या एनसीईआरटी में ये सारी चीजें मेंशन हैं? बिल्कुल भी नहीं है। छोटी छोटी सी पॉइंट्स के फॉर्मेट में दे रखा है, उन पॉइंट्स के फॉर्मेट को हम लोगों ने यहां पर कवर करने की कोशिश करी है। हालांकि हम चाहें तो कर सकते हैं कि भैया एक एनक्लोजर लेंगे, उस एनक्लोजर के अंदर में इसमें एक पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट किया जाता है। क्या करते हैं, एक ऑर्डिनरी बॉडी लटकाई जाती है, एक Black Body लटकाई जाती है, उन दोनों का एरिया सेम मान लेते हैं, उनका सराउंडिंग का टेम्परेचर सेम मान लेते हैं, सारी चीजें करते हुए चलते हैं और फिर हम लोग लिखते हैं कि भैया Emissive Power of Black Body कितनी आएगी, ये कितनी आएगी, सारी चीजें लिखते हुए चलते हैं और पुट करते हुए चलते हैं, और बाद में पता चलता है कि भैया जो बॉडी ने कितना टेम्परेचर रिलीज किया है वो सेम हो जाता है। तो लास्ट में हम लोग लिख देते हैं ए बराबर ई है। तो उस प्रूफ के फंडे में पढ़ के कोई मतलब नहीं है। बेसिकली यहां पर जो एक सिंपल सा पॉइंट याद रख सकते हैं वो ये है कि Kirchhoff's law of radiation is consistent with the zeroth law of thermodynamics. Zeroth law of thermodynamics क्या है, तो ये हम लोग थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ेंगे, लेकिन याद रखना है इस चैप्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या कि Kirchhoff's law of radiation, Kirchhoff's law of radiation is consistent with the, is consistent with the zeroth law of thermodynamics, zeroth law of thermodynamics. जब थर्मोडायनेमिक्स पढ़ेंगे तब आपको ये जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स समझ में आ जाएगा। अभी तो आपको ये याद रखना है कि जी-, किरचॉफ्स लॉ ऑफ radiation जो है वो थर्मोडायनेमिक्स के जीरो लॉ के साथ में क्या है, कंसिस्टेंट है। और जीरोथ लॉ में जब आप जो चीजें पढ़ेंगे वहां से आपको और थोड़ा सा आइडिया क्लियर होने लगेगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग और अगला पॉइंट करते हैं Stefan's law of radiation. Stefan's law of radiation. आ चले हैं बेटा हम लोग न्यूटन लॉ की तरफ। स्टीफन्स लॉ ऑफ radiation पर हम लोगों को बातें करनी है। अब देखो दो टॉपिक बचे हमारे पास, एक बचा है स्टीफन्स लॉ ऑफ radiation और एक टॉपिक बचा है आपका, अ, न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग। ठीक है, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Stefan's law of radiation. Stefan's law क्या कहता है? स्टीफन्स लॉ, हाँ, स्टीफन्स लॉ ऑफ radiation कहता है कि the amount of energy, amount of energy emitted by body, emitted by body per unit area, per unit area, per unit time, per unit time is directly proportional, directly proportional to its fourth power of, fourth power of absolute temperature, of absolute temperature. ये है आपका क्या, Stefan's law of radiation. ये है आपका स्टीफन्स लॉ ऑफ radiation. तो भैया सिंपल सी बात है, एक बात बताओ क्या लिखा है, the amount of energy emitted, ठीक है, the amount of energy emitted की हम लोग बात कर रहे हैं। लेट्स से हम लोग यहां पर Black Body ले लेते हैं, या जो भी चाहे वो बॉडी हम लोग यहां पर ले सकते हैं, लेकिन शायद कोई गड़बड़ी हो रही है मेरे से, क्योंकि ये लॉ जो है एक का, ओ सॉरी बेटा सुनो, हाँ वहां पे फिर सिग्मा आएगा, आगे चल के आएगा। ओके, तो ये है अभी के लिए ये जो लॉ है बेटा, लॉ है फॉर परफेक्ट Black Body, तो इस वर्ड को यहां पर ऐड कर लेना, for the amount of energy emitted by a perfect black body per unit, uh, per unit area per unit time is directly proportional to the its fourth power of absolute temperature. तो यहां पर हम लोग मान लेते हैं लेट से तो Q जो है वो अमाउंट ऑफ एनर्जी है emitted by the black body, A जो है वो आपका एरिया है, T आपका टाइम है। तो हमारे पास में एक और चीज जो बन के आएगी, टेम्परेचर और रह गया है ना, एब्सोल्यूट टेम्परेचर, T यहां पर टेम्परेचर लिख लें, energy emitted by a black body, A area of the black body, T is the time, capital T is the temperature. तो आप कहोगे कि Q upon A into T is directly proportional to the T to the power 4। ये है इसकी कहानी। अब यहां पर इसको हटाएंगे और प्रोपोर्शनलिटी साइन को लाएंगे तो आप लिखोगे Q upon AT, Q upon AT। Basically आप देख लीजिए, मैं यहां पर ये पूरा जो लॉ बन रहा है वो बन रहा है Black Body के लिए, तो Q upon AT of black body, बोलो क्या बन जाएगा, सोचो और बोलो, पढ़ा हुआ है आप लोगों ने, emissive power of black body बन जाएगी। मतलब आप कह सकते हो कि EB is directly proportional to the T to the power 4। और यदि ऐसा होता है तो इस प्रोपोर्शनैलिटी साइन को हटाइए और एक कांस्टेंट जोड़िए और into T to the power 4। इस कांस्टेंट को हम लोग नाम देते हैं बेटा क्या, सिग्मा, जो होता है स्टीफन्स कांस्टेंट, और ये बन जाता है EB equals to sigma into T to the power 4। ये जो सिग्मा है इसे कह रहे हैं स्टीफन्स कांस्टेंट। बहुत ही आसान है बेटा, स्टीफन्स कांस्टेंट क्या होता है, सिग्मा होता है 5 6 7 8, 5 6 7 8। याद कीजिए जब हम लोगों ने Wein's Displacement लॉ लिखा था उसमें जो कांस्टेंट लिखा था वो वेंस कांस्टेंट था 2.898 into ten to power minus three metre kelvin. याद रखना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, ये इतना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। ओके, यस और नो। अच्छा, इसकी ऐसा यूनिट निकालनी है तो निकाल सकते हो, सिग्मा बराबर EB upon T to the power 4। तो यहां से क्या आएगी, ये आएगी वैट Per metre square kelvin to the power four, watt per metre square kelvin to the power four. ये आपका स्टीफन्स कांस्टेंट हो गया। सीधा सीधा सवाल यहां पर बन सकता है, ठीक है, यस और नो। अब एक पॉइंट आता है, उसको समझिए क्या है। कहा यह जा रहा है कि यदि, कहा यह जा रहा है कि if Stefan's law is applicable to ordinary body तो क्या करें? एप्लीकेबल टू ऑर्डिनरी बॉडी, एक ऑर्डिनरी बॉडी के लिए यदि मुझे स्टीफन लॉ लगाना है तो किस प्रकार से लगाऊंगा ये बताइए, ये आपको पूछा गया है। तो आप कहेंगे सर इसमें क्या है, ईबी बराबर हम लोग जानते हैं sigma into T to the power four आ गया। एक और बात पढ़ते हैं हम लोग कि ई बराबर होता है E upon EB, so it implies EB की जगह पे ई आना चाहिए, तो ई बराबर can be written as E into EB. Yes और नो, बोलो सही लिखा है क्या? तो इसका मतलब यह है कि यदि मैं दोनों साइड में ई से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो E will be proportional, sorry proportional का को equals to E sigma T to the power four. मतलब स्टीफन लॉ को ऑर्डिनरी बॉडी के यदि के लिए यदि लगाना है तो आपको कोफिशिएंट ऑफ Emissivity या कोफिशिएंट ऑफ एमिशन या Emissivity से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तभी आप स्टीफन्स लॉ को ऑर्डिनरी बॉडी के लिए लगा पाओगे, अन्यथा नहीं। ऑर्डिनरी बॉडी के लिए लगाना है तो ई से मल्टीप्लाई करो, Black Body के लिए लगाना है तो कोई टेंशन है ही नहीं। अच्छा एक बात ध्यान रखना, ये हायर टेम्परेचर वाली बॉडियों के लिए होते हैं, और किसके लिए बात कर रहे हैं, एमिशन, मतलब कितना radiation निकल रहा है, कितना radiation निकल रहा है। अब यहां पर क्या होता है, एक पॉइंट और होता है कि हम जानते हैं, देखो एकदम सीक्वेंस चल रहा है, हम जानते हैं कि भैया कोई बॉडी, कोई बॉडी जब उसका टेम्परेचर जीरो केल्विन से बड़ा है तो वो रेडिएशंस को एमिट करता है। क्या ये बात सत्य है? बिल्कुल सत्य है। एमिशंस को क्या करेगा, सॉरी रेडिएशंस को क्या करेगा, एमिट करेगा। अब जो सराउंडिंग होता है उसका भी तो कुछ टेम्परेचर होता है, होता है या नहीं होता है? तो आपने बोला बिल्कुल सही बात है। तो क्या कोई बॉडी यदि ऐसे सराउंडिंग में रखी है, ऐसे सराउंडिंग में रखी है जिसका टेम्परेचर टी नॉट है, और एक बॉडी जिसका टेम्परेचर आपके पास में कैपिटल टी है और T greater than T naught है, तो भैया यहां पर तो अभी भी radiation तो क्या होंगे, एमिट ही होंगे। और जब ये एमिशन होंगे तो हम लोग यहां पर क्या कहते हैं कि जो लॉस ऑफ एनर्जी निकल के आती है, क्या निकल के आती है, नेट लॉस ऑफ एनर्जी जो निकल के आती है वो कितनी लिखी जाएगी, दैट इज द क्वेश्चन. ध्यान से सुनना मैंने क्या बोला, एक सराउंडिंग में रखी हुई, सराउंडिंग में हम लोग बात कर रहे हैं। देखो कहीं भी किसी भी बॉडी को रखोगे, कहीं ना कहीं तो रखोगे, ऐसा तो है नहीं ना सब जगह वही सेम टेम्परेचर कर दिया तो फिर जिंदा कैसे रहोगे। तो हम लोग क्या बात कर रहे हैं, किसी सराउंडिंग में जब किसी बॉडी को रखा जाता है, जब किसी सराउंडिंग में किसी बॉडी को रखा जाता है तो जो लॉस ऑफ एनर्जी होता है, loss of energy basically the net energy emitted, the net energy emitted. मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं नेट एनर्जी एमिटेड क्यों कह रहा हूं, उसका रीजन ये है क्योंकि आपने क्या कर लिया, कुछ एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लिया है। तो वो जो लिखा जाता है वो यदि Black Body है, फॉर Black Body, तो आप क्या लिखोगे, इसमें भी कंडीशन है कि per unit area per unit time का भी ध्यान रखना है, नहीं तो पता लगा वो ध्यान भी नहीं है, उनका भी आपको लिखना पड़ेगा। तो हम लोग मान लेते हैं loss of energy, loss of energy या द नेट एनर्जी एमिटेड, और मैं लिख रहा हूं यहां पर पर यूनिट एरिया और per unit time, per unit area per unit time, किसके लिए, Black Body के लिए। किसके लिए, Black Body के लिए। तो ये लिखा जाएगा sigma T to the power four minus T naught to the power four. ध्यान रखना per unit area per unit time है। सवालों में क्या होगा, सवालों में per unit area per unit time को हटा देंगे तो आपको यहां पर एरिया और टाइम से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। और यदि ऑर्डिनरी बॉडी हो तो, यदि हमारे पास में ऑर्डिनरी बॉडी हो तो क्या करूंगा बताओ। ऑर्डिनरी बॉडी के लिए आपको कोफिशिएंट ऑफ एमिशन या Emissivity से मल्टीप्लाई करना पड़ जाएगा, मतलब answer will be E sigma T to the power four minus T naught to the power four. ये आपका आंसर यहां पर तैयार हो जाएगा। देखो ये सारे लॉ ज्यादा हैं इस चैप्टर में, यहां पर जो सेक्शन चल रहा है ये सब मोस्टली आपका किससे रिलेटेड है, लॉज से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है, लॉज। अलग अलग तरह के नियम हैं जो आपको यहां पर पढ़ने हैं। ठीक है, क्या ये बात समझ में आ रही है, यस और नो? तो आपने बोला सही बात है। Net loss of energy, the net energy emitted, ये यहां पर आ रही है। क्लियर? इस पे सीधे सवाल बनेंगे, स्ट्रेट फॉरवर्ड। ओके चलो अब यहां पर देखो ये बॉडी जो है टेम्परेचर किसी सराउंडिंग में रखने पर ये आपके पास में लॉस आ रहा था, तो इसी लॉस को ध्यान में रखते हुए कुछ एक्सपेरिमेंट किए गए और हमारे पास में हमारे फेवरेट न्यूटन सर आए और उन्होंने अपना एक नियम फिर दे दिया।
है ना। कई लोगों ने नाम सुनते ही बोला होगा काश वो एप्पल का पेड़ उसी दिन गिर जाता, है ना। बहुत आसान है बेसिकली, इसको ध्यान से देखिए, इसमें कोई ज्यादा टेढ़ी चीज नहीं है। क्या किया उन्होंने, एक एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने क्या किया, एक एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है। क्या एक्सपेरिमेंट किया और कहां किया, तो रूम टेम्परेचर पर एक्सपेरिमेंट किया और इसे लगभग उन्होंने 25 डिग्री सेल्सियस का मान लिया। फिर उन्होंने क्या किया कि दो आ, कंटेनर में पानी को गर्म किया, ठीक है। दो कंटेनर में क्या, एक ही कंटेनर में पानी को गर्म किया, एक कंटेनर में पानी को भर दिया और इसे क्या कर दिया बेटा, गर्म कर दिया, हॉट हॉट किया गया। इसको क्या किया गया, गर्म। और कब तक गर्म किया गया, उन्होंने इसको गर्म किया लगभग लगभग 70 80 75 डिग्री सेल्सियस के आसपास। एग्जैक्ट डेटा तो मुझे भी याद नहीं है, 70 75 डिग्री सेल्सियस के आसपास किया गया। ये एक्सपेरिमेंट आप भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद उन्होंने क्या किया, उन्होंने कर लिया एक घड़ी लगा ली, 75 डिग्री सेल्सियस तक गर्म होने दिया। भाई गर्म होगा तो इंतजार करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा। अच्छा, यहां पर एक पॉइंट और ध्यान दीजिए, सराउंडिंग का टेम्परेचर आपके पास में मालूम है कि सराउंडिंग का टेम्परेचर कितना दिया गया है और क्या दिया गया, आपने बोला सही बात है। उन्होंने क्या किया, यहां पर एक ग्राफ ड्रॉ करने की कोशिश करी। किसकी कोशिश करी, एक ग्राफ ड्रॉ करने की। किसकी, टेम्परेचर वर्सेस टाइम की ग्रा, ग्राफ ड्रॉ करने की कोशिश करी। 75 डिग्री था और यहां पर 25 डिग्री सेल्सियस क्या था, रूम टेम्परेचर। मान लीजिए इस ग्राफ पे कहीं उन्होंने 25 डिग्री सेल्सियस यहां पर नोटेशन कर दिया, 25 डिग्री सेल्सियस, है ना। और उन्होंने इसको ठंडा होने दिया। अब इसके बाद उन्होंने क्या किया, ठंडा होने दिया और घड़ी लगा ली, ठंडा होने दिया और घड़ी लगा ली। टेम्परेचर वर्सेस टाइम का ग्राफ ड्रॉ कर किया तो उन्होंने पाया कि ये जो ग्राफ है कुछ ऐसा आया। मतलब जो रेट ऑफ, मतलब सराउंडिंग में जब इस हॉट बॉडी को रखा गया तो वो जो ठंडी हो रही है वो कैसे ठंडी हो रही है, तो आप देखिए initially, initially very fast, initially very fast, उसके पश्चात धीरे धीरे क्या हो रहा है, स्लो हो रहा है और लास्ट में लगभग ना के बराबर हो रहा है। बात समझ में आ रही है? पहले बहुत तेजी से ठंडी हुई। कोई भी जो चीज होती है जो सराउंडिंग में रखी होती है वो सराउंडिंग से जितना ज्यादा टेम्परेचर डिफरेंस होता है पहले उतनी जल्दी ठंडी होती है, बाद में धीरे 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 ठंडी होने लगती है। उनका सर चकराया, उनका सर चकराया और उन्होंने बोला यार ऐसे कैसे हो रहा है।
ऐसे कैसे हो रहा है? तो उन्होंने इसको थोड़ा सा और किया और उसके बाद में उन्होंने क्या किया कि उन्होंने टेम्परेचर डिफरेंस पे बात करी। उन्होंने क्या बात करी, आगे गए। देखो जब ये ग्राफ ऐसा मिला तो उनके मन को संतुष्टि नहीं मिली, उनके मन को संतुष्टि नहीं मिली। फिर उन्होंने क्या किया कि टेम्परेचर डिफरेंस पे ही चले गए, उठ के किधर चले गए, टेम्परेचर डिफरेंस पर चले गए। और फिर उन्होंने बोला कि भैया यदि टेम्परेचर डिफरेंस यदि ज्यादा ना हो सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में, सिस्टम और सराउंडिंग मतलब ये सिस्टम है जहां पर आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो और ये बाजू का क्या है, सराउंडिंग है। तो उन्होंने बोला कि यदि टेम्परेचर डिफरेंस यदि ज्यादा ना हो तो हमारे पास में जो rate of loss of heat जो है that is directly proportional to the <coughs> temperature difference between system and surrounding, या is directly proportional to the excess of the temperature from the surrounding. ऐसा उन्होंने एक सिंपल सा क्या कह दिया, एक नियम यहां पर उन्होंने दे दिया। हालांकि इसका भी डेरिवेशन कर सकते हैं, लेकिन इसके भी डेरिवेशन को हम लोग जो इसका डेरिवेशन करते हैं वो करते हैं स्टीफन्स लॉ ऑफ radiation से। जब स्टीफन्स लॉ ऑफ radiation का डेरिवेशन कहां है हमारे पास, है क्या? नहीं है, लॉ है, न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग है। तो लॉ है तो हम लोग इसके डेरिवेशन के फंदे में नहीं पड़ेंगे। हमारे पास में कहानी जो हो रही है बस हम लोग उसको समझते हुए चलते हैं। उन्होंने सिर्फ क्या कह दिया, उन्होंने एक बात और कही, देखो जिसको हम लोग आगे लिखेंगे वो कहेंगे कि rate of fall of temperature is directly proportional to the difference of the temperature. दो चीजें हैं यहां पर, क्या है, दो चीजें हैं। पहला सिंपल उन्होंने क्या कहा कि जब हमारे पास में आ, rate of loss of heat is directly proportional, ये उन्होंने पहले कहा directly proportional to the excess of temperature, excess of temperature from surrounding, surrounding से आपका टेम्परेचर कितना ज्यादा है उस चीज के डायरेक्टली क्या है, ये प्रोपोर्शनल है। कौन, rate of loss of heat. तो हमने लिख दिया dQ by dt is directly proportional to T minus का T naught if capital T is the temperature of the body and T naught is the temperature of the surrounding. तो ये हमारे पास में कहानी आ गई। हमने क्या किया, प्रोपोर्शनल का साइन हटाया और एक कांस्टेंट यहां पर लगा दिया T माइनस का T नॉट। हो सकता है कि जब आप बुकलेट देख रहे हो तो वहां पर मैंने थीटा माइनस थीटा नॉट लिखा हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप कैसे भी इसको कर सकते हैं, ठीक है। अब ये जो dQ होता है, बेसिकली हम लोग जानते हैं Q जो होता है वो होता है M S delta T। Q क्या होता है, M S डेल्टा T होता है। यदि हम लोग जीरो से बात करें तो एम एस उसको T भी लिख सकता हूं, यस और नो।
लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता? तो आपने बोला बिल्कुल लिख सकते हैं, है ना। यदि मैं इस Q के बारे में बात करूं तो जीरो से किसी टेम्परेचर T पर यदि बॉडी को लेके गया, लेके जाया गया है तो Q will be equals to M S T, बराबर है, यस और नो। इसको यदि मैं यहां पर सेट कर देता हूं तो मेरे पास में क्या बन के आएगा, जरा देखो, हमारे पास में बन के आएगा M S D T upon D T बराबर के इंटू टी माइनस का टी नॉट, टी माइनस का टी नॉट। यस और नो, क्या ये वाली बात यहां पर निकल के आती है? यस और नो, तो आपने बोला सही बात है। तो यहां पर ये बन गया dt by D T बराबर के अपॉन एम एस, और इसे हम लोग लिख सकते हैं डेल्टा टी। सो यहां पर लिखा गया है कि rate of fall of temperature, dt by dt क्या बन रहा है, rate of fall of temperature is directly proportional, directly proportional to the temperature difference, temperature difference between system and surrounding, between system and surrounding. ये है आपका न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग। मतलब आप इसे लिख सकते हो dt by dt is directly proportional to delta T। ये है आपका alternate statement of Newton's law of cooling. Yes और no, dt by dt is directly proportional to delta T। सवाल इस पे नहीं करने हैं, सवालों के लिए अलग से फॉर्मूला यहां पर बताया जाएगा। सवाल करने का जो फॉर्मूला होगा वो अलग होगा, बिल्कुल ऐसे नहीं करने, ना ही इस पे सवाल आएंगे। सवाल ऐसे पूछे जाते हैं जैसे एक बॉडी है पच्चीस, अ, पिचहत्तर से सत्तर डिग्री तक सेल्सियस तक ठंडी हुई है, पांच मिनट में सत्तर से पैंसठ पर कितनी देर में ठंडी होगी, तो वैसे टाइप के इसमें यहां पर सवाल बनेंगे जिनको मैं करवाऊंगा आने वाले अगले लेक्चर में, ठीक है। सो इसी के साथ में आज आपका thermal properties of matter इस चैप्टर का थियोरेटिकल पोर्शन पूरी तरीके से यहां पर समाप्त होता है। हम लोग मुलाकात करेंगे, अ, आने वाले अगले लेक्चर में, जिसमें हम लोग सारे की सारे न्यूमेरिकल्स को, मतलब जितने मैक्सिमम पॉसिबल न्यूमेरिकल हैं उनको यहां पर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सो इसी के साथ में आज के लिए बेटा बस इतना ही, मुलाकात होगी फिर से आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए।